ज्योतिष में अयन क्या है? ज्योतिष के प्रति उत्साही लोगों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम वैदिक ज्योतिष में अयन की अवधारणा के बारे में जानेंगे। वैदिक ज्योतिष में अयन आकाशीय भूमध्य रेखा के साथ सूर्य की स्पष्ट गति को संदर्भित करता है, जिसे दो मुख्य अवधियों में विभाजित किया गया है, उत्तरायण और Dakshinayana. पृथ्वी पर सूर्य के प्रभाव को समझने के लिए ये अवधियां आवश्यक हैं। उत्तरायण सर्दियों के संक्रांति के आसपास शुरू होता है, जब सूर्य अपनी उत्तर दिशा की यात्रा शुरू करता है, आमतौर पर 21 दिसंबर के आसपास। यह अवधि ग्रीष्म संक्रांति तक चलती है, लगभग 21 जून। उत्तरायण को एक शुभ समय माना जाता है, जो विकास, समृद्धि और सकारात्मक ऊर्जा से जुड़ा है। इस चरण के दौरान Makar Sankranti जैसे कई महत्वपूर्ण त्योहार मनाए जाते हैं, जो सूर्य के मकर राशि में संक्रमण को चिन्हित करते हैं। दूसरी ओर Dakshinayana ग्रीष्म संक्रांति के आसपास शुरू होता है, जब सूर्य दक्षिण की ओर बढ़ना शुरू करता है, आमतौर पर 21 जून के आसपास। यह अवधि 21 दिसंबर के आसपास शीतकालीन संक्रांति तक चलती है। Dakshinayana को अक्सर आत्मनिरीक्षण, आध्यात्मिक विकास और आंतरिक विकास के समय के रूप में देखा जाता है। गुरु पूर्णिमा और नवरात्रि जैसे त्योहार इस चरण में आते हैं, जो आंतरिक शक्ति और भक्ति पर जोर देते हैं। अयन को समझने से हमें अपनी गतिविधियों को सूर्य की प्राकृतिक लय के साथ संरेखित करने में मदद मिलती है, जिससे हमारे जीवन में सामंजस्य और संतुलन बढ़ता है। इन खगोलीय पैटर्न को पहचानकर हम अपने कार्यों, समारोहों और आध्यात्मिक प्रथाओं की बेहतर योजना बना सकते हैं। यह वैदिक ज्योतिष में अयन का एक संक्षिप्त अवलोकन है। अगर आपको ये जानकारी मददगार लगी तो कृपया लाइक करें और ज्योतिष संबंधी और अधिक जानकारी के लिए सब्सक्राइब करें। अगले वीडियो में मिलते हैं। ज्योतिष संबंधी और अधिक जानकारी के लिए लाइक करें और सब्सक्राइब करें।